क्या मैं आपको दो ऐसा वर्ड सिखाऊं जो दिखने में एक जैसे लगते हैं लेकिन इनका मीनिंग बिल्कुल अलग अलग होता है। जैसा कि आप यहां देख सकते हैं, पहला वर्ड है Dual जबकि दूसरा वर्ड है डुएल। ये दोनों दिखने में एक जैसे हैं लेकिन इनका मीनिंग बिल्कुल एक जैसा नहीं। अगर बात हम Dual की करें तो इस वर्ड का मीनिंग होता है डबल यानी दोहरा, और वहीं अगर हम बात डुएल की करें तो इस वर्ड का मतलब होता है दो लोगों के बीच की लड़ाई यानी दो लोगों के बीच का झगड़ा। लगता है आप समझे नहीं। आइए कुछ एग्जांपल्स देखते हैं ताकि आप इस बात को बड़े शानदार तरीके से समझ सकें।
आइए सबसे पहले Dual का कुछ एग्जांपल देख लें। Dual यानी डी यू ए एल, जिसका मतलब होता है दो या दोहरा यानी डबल। जैसे मान लीजिए अगर आपको कहना हो मेरा मोबाइल दो सिम वाला है या मेरा मोबाइल फोन दो सिम वाला है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I have a dual SIM mobile phone, यानी मेरे पास दोहरा सिम वाला मोबाइल फोन है। अगर आपको कहना हो मुझे दोहरा फायदा होगा या मुझे डबल मुनाफा होगा, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे I will have dual benefits, यानी मुझे दोहरा फायदा होगा। अगर आपको कहना हो मेरे लैपटॉप में दो प्रोसेसर है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे there are dual processors in my laptop, यानी मेरे लैपटॉप में दोहरा प्रोसेसर है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आपने पहला वर्ड समझा कि Dual का मतलब होता है टू यानी दो या दोहरा। वहीं अगर हम बात डुएल की करें तो वर्ड डुएल का मतलब होता है फाइट बिटवीन टू मैन, यानी दो लोगों के बीच का झगड़ा। इसके पहले कि मैं कुछ एग्जांपल्स दूं, यहाँ मैं आपको बता दूं इन दोनों वर्ड के साउंड में थोड़ा सा फर्क है। पहला वर्ड जो है डी यू ए एल, इसका साउंड है Dual, जबकि दूसरा वर्ड जो है डी यू ई एल, इस वर्ड का साउंड है डुएल। आइए कुछ एग्जांपल्स देखें ताकि आपको ये बात और आसानी से समझ में आ सके। अगर आपको कहना हो दो लोगों की लड़ाई के बीच में मत जाओ, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे don't engage in a duel, यानी दो लोगों के झगड़े के बीच में मत जाओ। अगर आपको कहना हो दो लोगों के झगड़ों के बीच में वह एक आदमी को जान से मार दिया, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे he killed a man in a duel, यानी दो लोगों के झगड़ों के बीच में वह एक आदमी को कत्ल कर दिया। अगर आपको कहना हो दो लोगों के झगड़ों के बीच में एक मासूम लड़का मारा गया, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहेंगे an innocent boy was killed in a duel, यानी दो लोगों के झगड़े के बीच में एक मासूम लड़का मारा गया। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं इन दोनों वर्ड्स को लेकर अब आप कंफ्यूज नहीं रहेंगे कि Dual जो है डी यू ए एल, इसका मतलब होता है दोहरा यानी डबल या टू। वहीं अगर हम बात डुएल की करें तो इसका मतलब होता है फाइट बिटवीन टू मैन, यानी दो लोगों के बीच का झगड़ा।